Hello guys, this is Vinay और आप देख रहे हैं PiFi Learning. अभी तक आपने फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बारे में पढ़ा, हमने वहां पे देखा आपका हिस्टेरिसिस लॉस आप पे क्या होते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे इस लेक्चर के अंदर उसी से रिलेटेड, यानी कि जो मशीन के अंदर आपका आता है बेसिक पार्ट, जैसे कि आपका हिस्टेरिसिस लॉस आपका चलता है और साथ साथ आपका Eddy current Loss आपका होता है, तो हम Eddy current Loss को पढ़ेंगे और फिर आपका बताएंगे कि इन दोनों को मिला के आपका क्या बोलते हैं, आयरन लॉस, यानी कि हिस्टेरिसिस लॉस और Eddy current Loss, इन दोनों को मिला के आपका बोलते हैं आपके आयरन लॉस या फिर आपका कोर लॉस, ठीक है। तो हम यहां पे आपका डिस्कस करेंगे अब आपका Eddy current Loss को, ठीक है। Eddy current Loss आपके क्या होते हैं, next is eddy current loss, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका, ठीक है, और मशीन का आपका बिल्कुल बेसिक है ये, ठीक है। अभी तक आपने जितना भी पढ़ा है वो सारा का सारा आपका मशीन के अंदर आपका यूज होगा। जैसे आपका मैग्नेटोस्ट्रिक्शन से मैंने आपको बताया था, अच्छे से स्टैक नहीं किया तो आपकी जो, अ, साउंड आती है, हमिंग की, अ, जो आपकी नॉइस आपकी प्रोड्यूस होती है, और उसके लिए आपकी वाइंडिंग्स को क्या करना पड़ता है या फिर आपकी कोर को प्रॉपरली स्टैक करना पड़ता है। हमने वहां पे स्टैकिंग फैक्टर को आपका देखा था। अब हम यहाँ पे आपका Eddy current Loss को आपका देखने वाले हैं। तो देखिए अब इसमें Eddy current Loss के अंदर सबसे पहले हम क्या करते हैं, एक कोई भी मैग्नेटिक मटेरियल आपका डिसाइड कर लेते हैं। जैसे आपने कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल लिया, ठीक है, फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आपने ले लिया है, ये आपका मान लीजिए कोई फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है, ठीक है। और यहाँ पे आपका क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, ये आपकी मान लीजिए मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं, ठीक है, it is like this, ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं। तो आपने क्या किया, इस मैग्नेटिक मटेरियल को इसके अंदर जब हम इसको we velocity से मूव करवाएंगे, या फिर हम इसको ऐसा भी कर सकते हैं कि <clears throat> यहां पे आपका, अ, ये आपका मैग्नेटिक मटेरियल है और आपकी जो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस हैं वो आपकी क्या कर रही है, मूव कर रही हैं। इस बार आपकी क्या कर रही है, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस आपकी मूव कर रही हैं, ठीक है। और आयरन पीस आपका क्या है यहाँ पे, स्टेशनरी है, ये आपकी कौन मूव कर रही है, magnetic field lines with velocity v। तो दोनों ही केस में जब आपका, चाहे हम कहें भाई आपका जो मैग्नेटिक मटेरियल है वो जब आपका मूव करेगा फील्ड लाइंस के अंदर तब, या फिर आपका मैग्नेटिक मटेरियल को कांस्टेंट रखें और फील्ड लाइंस को आपका मूव करवा दें, दोनों ही केस में आपका क्या होगा, the flux linking with, uh, sorry, uh, uh, आपका क्या होगा, uh, the field lines linking with this piece changes. दोनों ही केस में आपका क्या होगा, फील्ड लाइंस जो आपकी इस मटेरियल के साथ में लिंक हो रही है वो आपकी चेंज होती रहेंगी। कैसे, जैसे हम यहां से मूव करवा रहे हैं, अब कुछ देर के बाद में आपका क्या हो जाएगा, ये मटेरियल आपका यहां से चल के और इस पोजीशन पे आ जाएगा। तो पहले आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस दो थी इसके साथ में, अब आपकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस चार हो जाएंगी। यानी कि आपका क्या हो रहा है यहाँ पे, the magnetic field lines linking with this piece changes, ठीक है, ये आपकी क्या हो रही है, चेंज हो रही है। और जब भी ऐसा होगा, जब भी आपकी यहाँ पे फील्ड लाइंस चेंज होंगी तो यहाँ पे आपका क्या आएगा, कुछ ना कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगी, ठीक है। क्या आएगी आपकी, कुछ ना कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगी। तो यहां से हम इसमें लिख सकते हैं If iron piece, iron piece या फिर आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल आपका समझ सकते हो, if magnetic material, if magnetic material linking with, linking with, linking with field lines, linking with, if area of, यहाँ पे एरिया लिखते हैं, area of magnetic material linking with field lines changes, field lines changes, there is, there is induced EMF. यहाँ पे आपके क्या होगी, कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगी। यहाँ पे आपके क्या आएगी, there is some induced EMF, ठीक है। किसके अंदर आपकी इंड्यूस्ड ईएमएफ आएगी, इन मैग्नेटिक मटेरियल के अंदर, ठीक है, जहाँ पे आपकी magnetic field lines linking with this change होगी वहाँ पे। और ये मैं नहीं बता रहा हूँ, ये आपका कौन बताता है, this is according to Faraday's law. ये आपका किसके अकॉर्डिंग है, this is according to Faraday's law. ये फैराडेज लॉ ने बताया, ठीक है, कि जब भी ऐसा होगा तो वहाँ पे आपका क्या होगा, वहाँ पे आपकी आ, कुछ ना कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी आ जाएगी, ठीक है। और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी क्या होती है, E it is equal to N d phi by D T. और ये एन आपका क्या होता है, N is the number of turns, ठीक है, N is the number of turns, ठीक है। और फाई आपका क्या है, this is flux आपका कह सकते हैं, या फिर फील्ड लाइंस आपकी, ठीक है। इस तरीके से आपका इसको समझ सकते हो, ठीक है। जब भी आपकी फील्ड लाइंस, जब भी आपकी field lines with respect to time आपकी क्या होंगी, चेंज होंगी, तब वहाँ पे आपकी क्या आएगी, इंड्यूस्ड ईएमएफ ई आपकी सेटअप हो जाएगी, ठीक है। तो ये था आपका फैराडेज लॉ के बारे में हमने डिस्कस किया यहाँ पे। अब हम इसी को आपका, इसी कंसेप्ट को आपका यूज करते हैं इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मर। तो इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मर जब आपका लेंगे, इन केस ऑफ ट्रांसफॉर्मर, तो ट्रांसफॉर्मर के केस में आपका क्या आएगा, देखो जब यहाँ पे आपकी field lines linking with this change होंगी तो आपका क्या होगा, देखो जैसे ही हम इस ट्रांसफॉर्मर के केस में, जैसे ही हम यहाँ से आपका सप्लाई प्रोवाइड करेंगे बाय एनी सोर्स, या आपने सोर्स लिया और यहाँ पे आपने क्या किया, सप्लाई लाइंस आपने जब आपकी प्रोवाइड कर दी हैं, तो मान लीजिए सेकेंडरी अभी आपका ओपन सर्किट है, तो यहाँ पे आपकी क्या, क्या <clears throat> यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा, यहाँ पे कुछ फ्लक्स लाइंस आपकी सेट हो जाएँगी, ठीक है। और ये flux lines linking with this core, ये जो आपकी कोर नजर आ रही है यहाँ से, जो कोर है जिसके ऊपर आपने कॉइल को रखा हुआ है, यहाँ पे जब ये लिंक होगी तो इसके अंदर कोर के अंदर आपका क्या आएगा, कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी सेटअप हो जाएँगी, ठीक है। और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ मान लीजिए यहाँ पे प्लस है और यहाँ पे माइनस है, ठीक है। इस तरीके से आपकी पोलैरिटी आपकी आ जाएगी और इस पोलैरिटी के अकॉर्डिंग आपका क्या आ जाएगा, यहाँ से कुछ करंट आपका फ्लो करेगा। इस करंट को आपका बोलते हैं एडी करंट। इस करंट को ही आपका क्या बोलेंगे, एडी करंट आपका बोलेंगे। I E is eddy current, eddy current. और किसके अंदर है ये एडी करंट, किसके अंदर है भाई आपका ये, इन कोर, कोर के अंदर है आपका, ठीक है। ये आपका एडी करंट किसके अंदर है, आपका कोर के अंदर है, ठीक है। तो ये है आपका किसके केस में, ट्रांसफॉर्मर के केस में। अब ऐसे ही, ये तो मैंने आपको एक पार्ट बताया, अब ऐसे ही आपके पूरी कोर के अंदर इसी तरीके से आपके कुछ ना कुछ सर्कुलेटिंग करंट आएँगे। सर्कुलेटिंग करंट का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए आपकी ये कोर है भाई, ठीक है, ये कोर है, ये आपकी हल्की, इसको ऐसा बनाते हैं, ये आपकी, इसको बोलते हैं स्टैंपिंग, ये आपकी स्टैंपिंग है इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे आपका कुछ ना कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी आ गई है, तो इसकी वजह से क्योंकि ये पाथ आपका क्लोज है, ये क्लोज आपका बॉडी है, आपकी क्लोज बॉडी के अंदर आप पे क्या होंगे, कुछ ना कुछ सर्कुलेटिंग करंट आपके आ जाएँगे, आई ई सर्कुलेटिंग करंट। और इन्हीं सर्कुलेटिंग करंट को हम क्या बोलते हैं आगे, eddy current loss, eddy current. और इनकी वजह से जो आपकी लॉस होते हैं, एनर्जी का जो लॉस होता है, उस लॉस को हम बोलते हैं आपका कौन सा लॉस होगा, Eddy current Loss आपका आ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हुआ एडी करंट। अब देखो इसमें Eddy current Loss के लिए हम क्या करते हैं, तो देखो PE it is equal to, हम कई बार लिखते हैं power, power it is equal to आपका क्या होता है, हमें पता है I E square into R E, या फिर हम इसको लिखते हैं PE it is equal to E square divided by R E, ठीक है, दोनों आपके यूज हो सकते हैं इसमें, ठीक है। तो अब हम इसमें से कोई एक यूज करेंगे, दोनों यूज नहीं करते। तो सबसे पहले तो हम ये डिसाइड कर लेते हैं इनमें से कौन सा यूज होगा। तो देखो सबसे पहले आपका मान लीजिए I E square R E है आपका, तो यहां पे आपका क्या होगा, अब हम अगर हमें Eddy current Loss को कम करना है, Eddy current Loss को क्या करना है, कम करना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा। देखो अगर हम Eddy current Loss को कम करना चाहते हैं तो अगर हमें रेजिस्टेंस बढ़ा दें इसका, अगर हम इसका क्या कर दें, रेजिस्टेंस को बढ़ा दें, तो आपके Eddy current Loss क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो ये तो स्टेटमेंट आपकी बताती है कि अगर आप रेजिस्टेंस को बढ़ा दें तो आपके लॉस कम हो जाएंगे। दूसरी स्टेटमेंट इसके अंदर आपकी क्या बताती है, दूसरी स्टेटमेंट इसके अंदर आपकी बताती है कि अगर आपने आरई को बढ़ा दिया तो यहां से लॉस आपके क्या हो जाएंगे, इंक्रीज हो जाएंगे। यानी कि दोनों की स्टेट, दोनों ही स्टेटमेंट आपके क्या है, कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है। कैसे कंफ्यूजिंग है, देखो यहां से एक तो आपका ये बता रहा है, ठीक है, कि रेजिस्टेंस आपने बढ़ाया तो आपका Eddy current Loss क्या हो गया, कम हो गया। दूसरी स्टेटमेंट आपकी इसके अकॉर्डिंग और क्या पता चल रहा है कि हमें पता है I E it is equal to क्या होती है, E divided by R E, ये होता है आपका, ठीक है। अब यहां से अगर रेजिस्टेंस आपका बढ़ेगा तो ये आपका कम होगा, ठीक है, और ये कम होगा तो इसका मतलब एक आपका बढ़ रहा है, एक आपका घट रहा है। अब हमें ये पता ही नहीं है कि Eddy current Loss आपके इंक्रीज हो रहे हैं या फिर Eddy current Loss आपके क्या हो रहे हैं, डिक्रीज हो रहे हैं। तो इसका मतलब अगर हम ये वाली एक्सप्रेशन आपकी यूज करते हैं तो ये एक्सप्रेशन आपकी बहुत ही कंफ्यूजिंग रहेगी, जिससे हमें ये नहीं पता लग पाएगा कि आपके लॉस बढ़ रहे हैं या फिर आपके लॉस कम हो रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से हम इस स्टेटमेंट को क्या करते हैं, यहाँ पे रिजेक्ट करते हैं। अब दूसरी स्टेटमेंट पे आते हैं। इस स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग यहां पे आपका देखो ई आपका क्या होता है, ई आपका डिपेंड करता है इस पे, यानी कि चेंज इन फ्लक्स के ऊपर आपका डिपेंड करता है, ठीक है। तो E is independent of R E, E यहां पे क्या है, इंडिपेंडेंट है आपका किससे, इस रेजिस्टेंस से आपका इंडिपेंडेंट रहेगा। तो इसका मतलब यहां पे डायरेक्टली आपका क्या है, PE is dependent on R E. यहां से पीई और आरई आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल में है, it is inversely proportional to R E. और ई आपका किस पे डिपेंड करता है, ई डिपेंड करता है N D phi by D T से। तो यहां पे आपकी कुछ कुछ स्टेटमेंट आपकी साफ नजर आ रही है कि आपका जो इंड्यूस्ड ईएमएफ है वो तो आपका इंडिपेंडेंट है, ठीक है। जैसे यहाँ पे करंट आपका क्या था, डिपेंडेंट था आर पे, ऐसे ही आपका ई आपका क्या है, यहाँ पे इंडिपेंडेंट है, यानी कि ये डिपेंड नहीं करता आपका रेजिस्टेंस ऑफ this material, इस मटेरियल के रेजिस्टेंस पे आपका डिपेंड नहीं करता। यहाँ पे सीधा सीधा हम कह सकते हैं कि पीई जो है आपका वो आपका किस पे डिपेंड कर रहा है, आर ई के ऊपर आपका डिपेंड कर रहा है इनवर्सली प्रोपोर्शनल में। तो आर ई अगर आपका बढ़ेगा तो पीई आपका क्या होगा, रिड्यूस होगा। और इस वजह से हम इसी स्टेटमेंट को आपका यूज करते हैं जब हम क्या लेते हैं, आपका eddy current Loss आपका लेते हैं। जैसे जब हम ट्रांसफार्मर के अंदर आपका लेंगे तो हम एक ब्रांच आपका रिप्रेजेंट करते हैं वहां पे कुछ इस तरीके से पैरेलल के अंदर उसको लगाते हैं, और ये ब्रांच आपका इस तरीके से आपका लगाते हैं आर आई। आर आई का मतलब रेजिस्टेंस ऑफ आयरन पीस, यानी कि आयरन पीस का मतलब कोर का जो रेजिस्टेंस होगा उसको आपने बोला है। तो कई बुक्स के अंदर आर आई से लिखा होता है या फिर कई बुक्स के अंदर आर सी से लिखा होता है, और ये ब्रांच आपकी कुछ ऐसे पैरेलल में रहती है, ठीक है। ये ब्रांच आपकी कुछ ऐसे पैरेलल में रहती है एक इंडक्टेंस के, वो क्यों होती है वो हम मशीन के अंदर पढ़ेंगे। तो फिलहाल के लिए मैंने आपको बताया ये आपकी स्टेटमेंट होगी। और यहाँ पे जो हम लिखते हैं कि भाई आपके जो आयरन लॉस होंगे this is equal to V square divided by R I, तो ये स्टेटमेंट हम यूज करते हैं। इस स्टेटमेंट का क्यों यूज होता है ये मैंने आपको यहाँ पे डिस्क्राइब किया है, क्योंकि आपका ई क्या होता है, यानी कि हम यहाँ पे जो वी लिखते हैं that is depend independent, ये आपकी क्या है, इंडिपेंडेंट है, यानी कि डिपेंड नहीं करती, ठीक है। किसके ऊपर डिपेंड नहीं करती, रेजिस्टेंस आर आई या फिर आर ई के ऊपर डिपेंड नहीं करती। और इसी वजह से हम यहां पे आपका क्या लेते हैं, PE it is equal to V square divided by R I to represent eddy current loss, ठीक है। तो ये आपकी एक स्टेटमेंट हो गई। अब हम यहां पे आपका डिस्कस करते हैं डिटेल के अंदर कि आपका लेंज लॉ आपका क्या डिफाइन करता है, और फिर आपके eddy current Loss की एक्सप्रेशन देखेंगे। लेंज लॉ से पहले आपका एक चीज और इसमें देख लेते हैं कि आपने देखा PE it is equal to आपने क्या किया यहां पे अभी E square divided by R E, ठीक है, इस तरीके से आपने लिखा इसको। तो यहां से आर ई आपका क्या है, it is the resistance in path of eddy current. ये रेजिस्टेंस आपका किसके पाथ में, in path of eddy current, in path of eddy current, eddy current के पाथ में आपका क्या है, ये रेजिस्टेंस है आपका, ठीक है। तो अगर हम आर ई यानी कि रेजिस्टिविटी को बढ़ा दें, आप पे किसको बढ़ा दें, रेजिस्टिविटी को, क्योंकि R it is equal to क्या होता है, रो एल बाई ए। तो अगर हम रेजिस्टिविटी को बढ़ा दें यानी कि स्पेसिफिक रेजिस्टेंस को आपका क्या कर दें, इंक्रीज कर दें, तो आपके eddy current Loss क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। तो यहां से हम आपका लिखेंगे if, if resistivity of material, अगर आपकी रेजिस्टिविटी क्या बढ़ कर दी जाए, resistivity of material increases, increases, तब आपका क्या होगा, eddy current loss, eddy current loss, eddy current loss reduces, decreases. Eddy current loss आपके क्या हो जाएंगे, यहां से डिक्रीज आपके हो जाएंगे, ठीक है। <coughs> तो एक आपने ये देखा आपका, ठीक है। अब इसके लिए हम क्या करते हैं कई बार, जैसे आपके मान लीजिए आपने स्टैंपिंग ली है, तीन स्टैंपिंग हम यहाँ पे ड्रॉ करते हैं। ये पहली स्टैंपिंग है, ये दूसरी स्टैंपिंग है, ठीक है, और ये आपकी तीसरी स्टैंपिंग है, ठीक है। तो एक्चुअल में आपका जो ट्रांसफार्मर आपका होता है उसकी कंस्ट्रक्शन कैसे होती है, देखिए ट्रांसफार्मर की जो कंस्ट्रक्शन आपकी रहेगी वो कुछ इस तरीके से रहेगी। जैसे मान लीजिए ये आपका जो शेप आपका दिख रहा है, ये आपका एल शेप आपको नजर आ रहा होगा, ये आपका क्या है, एल शेप है आपका, और ये आपकी दूसरी एल शेप की है। मान लीजिए दो एल टाइप की, इनको बोलते हैं स्टैंपिंग्स, ठीक है। तो ये दो एल टाइप की स्टैंपिंग है, एक स्टैंपिंग आपकी ये है तो दूसरी स्टैंपिंग इस तरीके से है। तो इनको जब कनेक्ट करते हैं तो ऐसे नहीं करते आमने सामने से, इनको हम ऐसे साइड से कनेक्ट करते हैं आपका, इनको हम इस तरीके से आपका कनेक्ट करेंगे, आपको नजर आ रही होगी this is your L type की, आ, और ऐसे करके आपकी क्या बन जा-, बनती रहती है कोर। जैसे ये आपने पहले आपने ली, फिर इसके बाद में सेकंड ली, फिर उसके बाद में यहाँ पे थर्ड, फिर ये फोर्थ, फिर ये फिफ्थ, फिर ये सिक्स्थ, और इस तरीके से आपकी क्या बिल्डअप हो जाती है, कोर आपकी बिल्डअप हो जाती है। तो इसी को आपने बोला स्टैंपिंग, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, दो स्टैंपिंग के बीच में, क्योंकि आपका एयर गैप बन जाता है, दो स्टैंपिंग के बीच में आपका क्या हो जाएगा, एयर गैप बनेगा। तो हम यहां से आपका क्या करेंगे, इसको आपका यहां से लेमिनेट करते हैं, यहां से इसको क्या करते हैं हम, लेमिनेट प्रोवाइड करते हैं। क्या प्रोवाइड करते हैं आपका, लेमिनेशन। तो लेमिनेशन जब आपका प्रोवाइड करेंगे, ये आपने क्या प्रोवाइड किया इसमें, लेमिनेशन। तो जब यहां से आपने इसको लेमिनेट किया, तो लेमिनेशन करने का मतलब आपका क्या हुआ, लेमिनेशन आपने प्रोवाइड किया। तो लेमिनेशन प्रोवाइड करने का मतलब आपका हुआ कि यहां से आपने इसके रेजिस्टेंस को क्या कर दिया, बढ़ा दिया। कैसे, जैसे मान लीजिए भाई यहां पे प्लस था और यहां पे माइनस था, यहां पे कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ थी, तो आपने क्या था, यहां पे सर्कुलेटिंग करंट आपका ऐसे जा रहा था प्लस टू माइनस, ठीक है। अब आपने क्या किया, इसके बीच में लेमिनेशन आपके प्रोवाइड कर दी। तो लेमिनेशन प्रोवाइड करने का मतलब आपने रेजिस्टेंस को बढ़ा दिया, और रेजिस्टेंस अगर आपका बढ़ेगा तो आपका रेजिस्टेंस अगर आपका बढ़ेगा तो करंट आपका क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो करंट अगर आपका कम होगा तो आपके लॉसेस भी क्या हो जाएंगे, यहां से रिड्यूस आपके हो जाएंगे, ठीक है। तो ये था आपका, इसके रिगार्डिंग। अब हम इसमें डिस्कस कर लेते हैं आपका लेंज लॉ। तो लेंज लॉ आपका क्या होता है, तो पहले लेंज लॉ देखते हैं, उसके बाद में आपके eddy current loss को डिराइव करेंगे, कैसे आपके eddy current loss को डिराइव किया जाता है। तो देखो यहां पे मैं एक ट्रांसफार्मर बनाता हूं, ठीक है। यहां पे आपने एक ट्रांसफार्मर को लिया, फिर से ये आपका एक ट्रांसफार्मर है, this is the core, ये आपकी क्या होगी, this is the core of transformer, ठीक है। ये आपने कोर को बनाया, यहाँ पे ट्रांसफार्मर की कोर है आपकी, it is like this, ठीक है। ये आपके ट्रांसफार्मर की कोर है और यहाँ पे आपकी वाइंडिंग्स प्लेस की हुई है आपने, the windings are like this. तो ये आपकी होगी वाइंडिंग पहली, और ये आपकी कौन सी वाइंडिंग हो गई है, सेकेंडरी की वाइंडिंग, ठीक है। इस तरीके से आपने वाइंडिंग्स को प्लेस किया हुआ है। अब क्या होगा आपका, जैसे ही हम यहां पे आपका सोर्स लगाएंगे, जैसे ही हम इसमें सोर्स लगाएंगे, यहां से आपने सोर्स लगाया V comma F, ठीक है, तो आपका क्या होगा, यहां पे एडी करंट, आपके करंट आपका सर्कुलेटिंग करना स्टार्ट करेंगे, यानी कि करंट आपका क्या करना शुरू करेगा, सर्कुलेट होना स्टार्ट हो जाएगा। अब हम सिर्फ इस पीस को, ये जो पीस आपको नजर आ रहा है इसको, इसको हम अलग से बना लेते हैं। मान लीजिए आपने इस पीस को यहां पे ऐसे बना लिया, यहां से आपने इस पीस को अलग से ऐसे बना लिया है, ठीक है, इस पीस को आपने इस तरीके से बनाया, ठीक है, ये आपका पीस हो गया जो अभी आपने यहां पे आपका रिप्रेजेंट किया था उसको आपने यहां पे बनाया है, और इसके चारों तरफ आपकी क्या है, कोर है, it is sorry, इसके चारों तरफ आपने कॉइल को वाउंड किया हुआ है, तो ये आपकी हो गई वाइंडिंग, ठीक है। अब यहां पे जैसे ही आप सोर्स आपका अप्लाई करेंगे, जैसे ही आप इसमें क्या अप्लाई करेंगे, सोर्स आपका अप्लाई करेंगे, तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, देखो यहां से आपका आएगा कि जैसे ही आपका करंट फ्लो करना स्टार्ट करेगा, मान लीजिए करंट आपका आई फ्लो करना स्टार्ट हुआ, तो क्या होगा, अब जो करंट है आपका, ये आपका क्या है, अल्टरनेटिंग नेचर का है। करंट आपका किस नेचर का रहेगा, अल्टरनेटिंग नेचर का। क्यों? क्योंकि आपका जो सोर्स है वो भी आपका क्या है, अल्टरनेटिंग नेचर का है, ठीक है। तो करंट भी आपका किस नेचर का रहेगा, यहाँ पे अल्टरनेटिंग नेचर का रहेगा। अब जैसे ही आपका करंट यहाँ पे करंट जब फ्लो करना स्टार्ट करेगा तो ये अपनी कुछ फ्लक्स लाइंस बनाएगा। क्या बनाएगा आपका, फ्लक्स लाइंस को बनाएगा। तो मान लीजिए इसने क्या किया, फ्लक्स लाइंस को बना दिया। इसने क्या किया भाई, फ्लक्स लाइंस को यहां पे प्रोड्यूस कर दिया। ये आपकी फ्लक्स लाइंस है, ठीक है, it is like this. ये आपकी फ्लक्स लाइंस कुछ ऐसी हैं, यहां से ऐसे, ये आपकी क्या होगी, फ्लक्स लाइंस आपकी जो बाहर की तरफ निकल रही है, कुछ आपकी यहां से इस तरफ में निकलेंगी, ठीक है। तो अब यहां से जो फ्लक्स लाइंस आपकी निकलेंगी, अब देखो पहले क्या कोई फ्लक्स थी, पहले क्या कोई फ्लक्स थी? नहीं, पहले कोई फ्लक्स नहीं थी यहां पे। जैसे ही करंट फ्लो किया वैसे ही आपकी क्या सेटअप हो गई यहाँ पे, फ्लक्स सेटअप हो गई है। वैसे ही आपकी क्या सेटअप हो गई यहाँ पे, फ्लक्स सेटअप हो गई है। तो क्या होगा आपका, देखो अब हर कोई चीज, जैसे कोई भी चीज होती है वो अपने सडन चेंज का अपोज करती है। वो क्या करती है, सडन चेंज का अपोज करती है। कैसे? जैसे मान लीजिए आप लोग पहाड़ों पे देखते हो, पहाड़ों पे अगर कोई गया है आप में से तो आपने देखा होगा कि वहां पे डिफॉरेस्टेशन बहुत ज्यादा हो गया आजकल। डिफॉरेस्टेशन का मतलब पेड़ पौधे बहुत ज्यादा अमाउंट में काटे जा रहे हैं और जो आपके लकड़ी माफिया होते हैं उनकी जो तादाद है वो लगातार बढ़ती जा रही है। उस वजह से क्या हो रहा है आपका, जैसे कभी-कभी बिना समय के बरसात हो जाती है या फिर जिस टाइम पे बारिश का मौसम होता है उस टाइम पे ही बारिश नहीं होती है, कुछ ऐसी ऐसी समस्याएं देखने को मिलती हैं, ठीक है। या फिर आप इसको ऐसे भी समझिए, <clears throat> ऐसे समझ लीजिए जैसे कि आप मान लीजिए कहीं पे आपका जा रहे हैं, ठीक है, मतलब फुटपाथ पे आप चल रहे हैं और फुटपाथ पे जैसे सलमान खान जैसा कोई ड्राइवर आया और उसने क्या किया, पीछे से आपको ठोक दिया, तो क्या होगा आपको एकदम से, जैसे आप बिल्कुल रिलैक्स चल रहे थे, अगर आपको पहले से पता है कि आपको कोई गाड़ी आके ठोकने वाली है तब तो आप उससे अलर्ट हो जाओगे, और अगर आपको नहीं पता है तो क्या होगा, सडनली डेथ हो सकती है या फिर आपको सीरियसली वाउंड आप हो सकते हो, मतलब सीरियसली आपको कहीं ना कहीं चोट लग सकती है। तो ये आपका केस कुछ इसी तरीके का है। यहाँ पे आपका क्या होगा, जैसे आपने करंट को फ्लो करवाया तो पहले से आपकी कोर क्या थी, पहले से आपकी जो कोयल थी वो बिल्कुल आपकी साइलेंट मोड में थी, उसको कुछ नहीं पता था कि मेरे साथ में क्या होने वाला है। अब जैसे ही करंट किया, करंट फ्लो किया, उसने फ्लक्स को सेटअप कराया। अब फ्लक्स को सेटअप करवाने के लिए आपका क्या होगा, अब जैसे मैंने आपको बताया था कि जैसे ही नेचर के साथ में आप खिलवाड़ करते हो तो नेचर उस चीज का क्या करती है, अपोज करती है। जैसे आपका बारिश का रोक देगी या कुछ इस टाइप के आपके आसार देखने को मिलते हैं जो मतलब फेवरेबल नहीं होते। तो इसी टाइप से यहाँ पे भी आपका क्या होगा, जैसे ही आपकी फ्लक्स लाइन सेटअप होंगी तो ये कोर इस चीज का क्या करेगी, अपोज करेगी भाई आपने एकदम से ऐसा क्यों किया, ठीक है, आपने एकदम से ऐसा क्यों किया, ठीक है। तो यहां से आपका क्या होगा, इसी तरीके से इस कोर के अंदर आपका आ, क्या होगा, अपोजिशन फैक्टर आपका डेवलप करेगा। ये क्या डेवलप करेगा आपका अपोजिशन फैक्टर, जो इस करंट को फ्लो करने से रोकेगा, जो इस करंट को फ्लो करने से रोकेगा, क्योंकि इस करंट की वजह से ही आपकी क्या प्रोड्यूस हुई है, यहाँ पे फ्लक्स सेटअप हुई है, ठीक है। तो क्या होगा आपका, देखो उसके लिए हम एक एग्जांपल लेते हैं। पहले मान लीजिए आपके पास में एक सोर्स है यहाँ पे ऐसे, ये आपका 10 वोल्ट का है, ठीक है, और यहाँ पे आपका एक रेजिस्टेंस है इसका, ये आपका 1 ओम का है। तो क्या होगा आपका, देखो अगर हम इसको इस तरीके से करते हैं प्लस और माइनस, ठीक है, ये 8 वोल्ट का है, तो यहां से करंट की जो वैल्यू आएगी this is equal to 10 minus eight divided by one, this is equal to 2 ampere. तो एक केस तो आपका ये हो गया, ये आपका केस फर्स्ट है आपका। और दूसरे केस के अकॉर्डिंग अगर हम इसको ऐसे बना दें, भाई यहाँ पे आपने 10 वोल्ट का लिया और यहाँ पे इसका रेजिस्टेंस है आपका 1 ओम, और ये जो आपका सोर्स है इस बार ये आपका कुछ ऐसे है, तो यहां से आपका 8 वोल्ट का है। तो क्या होगा आपका, यहां से करंट कितना फ्लो करेगा, I it is equal to 10 plus eight divided by one, this is equal to 18 ampere. तो देखो सेम ऐसा ही कुछ इसके केस में भी है। कैसे, जैसे कि हम यहां पे आपका बताएं कि भाई ये जो 8 वोल्ट का है ये इस करंट को सपोर्ट कर रहा है, जिसकी वजह से बढ़ रहा है आपका। ये आपका पहले कितना था, यहां पे आपका 2 एम्पियर था, लेकिन जैसे इसने पोलैरिटी को रिवर्स कर दिया वैसे ही आपका करंट क्या हो गया, बढ़ गया। आपका कितना हो गया, 18 एम्पियर, यानी कि बहुत लार्ज इंक्रीमेंट आपका हो गया, सिर्फ किसको चेंज करने से, पोलैरिटी को चेंज करने से। अब सेम आपका यहां पे कंसेप्ट लगेगा। मैंने आपको बताया कि ये जो सोर्स है आपका, ये तो सोर्स है आपका, ठीक है, यहां से आपका करंट फ्लो करवा रहा है। अब करंट जैसे ही आपका फ्लो करेगा तो ये जो कोर है आपकी, ये इस करंट को फ्लो होने से रोकेगी। और कैसे रोकेगी ये आपको अभी पता चला होगा कि अगर आप यहां पे देखो, यहां पे अगर हम प्लेन रखते हैं, यहां पे अगर हम इसको सिर्फ इतना ही रख दें, भाई यहां पे आपका 10 वोल्ट है, ठीक है, और ये आपका वन ओम है, ये आपका कितना है, वन ओम है, ठीक है। तो यहाँ से करंट आपका कितना आएगा, ये आपका आएगा टेन एम्पियर, क्योंकि ten divided by one I it is equal to V by R करेंगे तो टेन एम्पियर आएगा, ठीक है। तो अब अगर करंट को क्या करना है, रोकना है, तो क्या होगा यहाँ पे, जैसे टेन एम्पियर से एकदम से अगर हम इसको टू एम्पियर पे लाना चाहें तो हमें यहाँ पे क्या प्रोड्यूस करवानी पड़ेगी, एक वोल्टेज प्रोड्यूस करवानी पड़ेगी आठ वोल्ट की, ठीक है। तो यहाँ पे सिमिलरली मैनर में इसके केस में, क्योंकि करंट आपका कंटिन्यूअस फ्लो कर रहा है और फ्लक्स एकदम से सेटअप हुई है, तो एकदम से सेटअप होने की वजह से ये क्या करेगा, ये इसका अपोज करने के लिए एक वोल्टेज बनाएगा, जो इस वोल्टेज को क्या करेगी, जो सॉरी जो इस करंट को क्या करेगी, अपोज करेगी। तो इसका मतलब यहाँ पे जैसे यहाँ पे प्लस है तो हम मान लेते हैं, चलिए मान लीजिए यहाँ पे माइनस है, वैसे आपकी पोलैरिटी को फिक्स नहीं करते हैं, तो यहाँ पे प्लस और माइनस है, तो यहाँ पे भी आपका क्या होगा, प्लस और माइनस के साथ में आएगा, ठीक है। इस इंड्यूस्ड ईएमएफ मान लीजिए ई है आपकी, तो यहाँ से I it is equal to आपका क्या होगा, V minus E divided by इस कोयल का आपका मान लीजिए रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस ऑफ कोयल आरसी, ठीक है। तो इस तरीके से आपकी क्या सेटअप हो जाएगी, यहाँ पे एक इंड्यूस्ड ईएमएफ सेटअप हो, हो जाएगी। और ये इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी क्या बताती है कि this induced EMF will oppose the sudden change in current, ठीक है। ये आपका क्या करती है, ये आपका अपोज कर रही है किसका, सडन चेंज इन करंट का। और यही आपका लेंज लॉ आपका बताता है क्या कि according to Lenz law there is some induced EMF. यहां पे आपके क्या होगी, कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ होगी विद ए प्रॉपर पोलैरिटी, जो आपकी क्या होगी, प्रॉपर पोलैरिटी के साथ में। क्योंकि आपने अगर पोलैरिटी को चेंज कर दिया, जैसे आपने प्लस माइनस को ऊपर लिखा और प्लस को नीचे लिखा, तो ये सपोर्ट करने लग जाएगा, ठीक है। तो आपकी पोलैरिटी क्या होनी चाहिए, प्रॉपर होनी चाहिए, ठीक है, with a proper polarity so that it will oppose, ताकि ये अपने ये अपोज कर सके किसका, ऑफ को, so that it will oppose to cause of its production, ठीक है। ये किसका आपको अपोज कर सके, जो इसका प्रोडक्शन का कोज है, यानी कि इसकी वजह से जो फ्लक्स आपकी सेटअप हुई है उसका आपका क्या कर सके, ये अपोज कर सके, ठीक है। तो यहां से आपका इसी वजह से हम ई को क्या लिख, क्या लिखते हैं, N D phi by D T, E it is equal to minus का N D phi by D T लिखते हैं। और ये जो नेगेटिव का साइन है ये आपका बताता है कि जो इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी यहाँ पे आई है ये आपकी अपोजिशन की वजह से आई है, यानी कि ये करंट का आपका क्या कर रही है, अपोज कर रही है। और इसीलिए हम लिखते हैं भाई N D phi by D T आपका होता है फैराडेज लॉ, और माइनस के साथ में अगर आपने लगा दिया तो ये आपका क्या होता है, Lenz law and Faraday's law both. But एक चीज और इसके अंदर इंपॉर्टेंट है, वो आपकी क्या है कि अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया, जैसे अभी आपने पोलैरिटी को क्या किया हुआ है यहाँ पे इंडिकेट किया हुआ है, तो अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया है तो हम सिर्फ आपका लिखेंगे E it is equal to N D phi by D T, ठीक है। अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट किया है तो if polarity is indicated, ठीक है, अगर आपने पोलैरिटी को क्या किया हुआ है, is indicated, तब तो हम लिखेंगे इसके अंदर आपका क्या, E it is equal to N D phi by D T. और अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट नहीं किया है, if no polarity is indicated, अगर कोई पोलैरिटी इंडिकेट नहीं है, Is indicated then it means तब आपका क्या करेंगे यहाँ पे, तब हम माइनस का साइन साथ में लेंगे, ठीक है। तो ये था आपका इसका कंसेप्ट, किसका कंसेप्ट, लेंज लॉ का। आपको समझ में आया होगा कि यहाँ पे आपका क्या होता है कि पहले आपका जैसे ही करंट फ्लो करना शुरू करेगा आपकी फ्लक्स यहाँ पे सेटअप हो जाएगी और वो फ्लक्स एकदम से सेटअप हुई है, इसी वजह से कोर उस चीज का क्या करेगी, अपोज करेगी। और अपोज कैसे करेगी, वो अपने अक्रॉस एक इस कोयल के अक्रॉस क्या बनाएगी, एक इंड्यूस्ड ईएमएफ बनाएगी, ताकि जो करंट आपका पीछे से आ रहा है उसका क्या हो सके, अपोज हो सके, ठीक है, उसका क्या हो सके, अपोज हो सके। और अपोज होने के लिए इसकी जो पोलैरिटी होगी वो कुछ इस तरीके से होगी कि यहां से करंट की जो वैल्यू है वो आपका क्या हो सके, कम हो सके। यानी कि अगर यहां पे आपका प्लस और माइनस आपका मान लीजिए आ गया है, तो प्लस और माइनस अगर आपका आ गया है, यानी कि अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट कर दिया तो इसका मतलब E it is equal to हम लिखेंगे सीधा N D phi by D T, और अगर आपने पोलैरिटी को इंडिकेट नहीं किया तो हम लिखेंगे E it is equal to minus N D phi by D T. ये आपका बताता है कौन, लेंज लॉ। यानी कि लेंज लॉ के अकॉर्डिंग आपका क्या होता है, there is some induced EMF आपकी डेवलप हो जाती है, और किसके अक्रॉस, जहां पे आपका सडन चेंज हो रहा है उसके अक्रॉस, ठीक है। ये था आपका कौन सा लॉ, लेंज लॉ। अब हमें यहां से लेंज लॉ से आपका क्या पता चला, इंड्यूस्ड ईएमएफ के बारे में। ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ होगा कि यहाँ पे क्यों आपका माइनस और प्लस का साइन हम क्यों लेते हैं। कई बार माइनस नजर आता है, कई बार प्लस नजर आता है। जैसे आप बुक्स में पढ़ोगे, जैसे मशीन्स के अंदर, तो आपको कहीं पे प्लस नजर आएगा, कहीं पे माइनस नजर आएगा। उसका कंसेप्ट मैंने आपको बताया कि माइनस आपका तब लेंगे जब पोलैरिटी ना हो, और प्लस आपका तब लेंगे जब पोलैरिटी आपकी इंडिकेटेड हो, ठीक है। जैसे यहाँ पे पोलैरिटी इंडिकेट है तो मैं इसमें लूंगा प्लस का N D phi by D T, ठीक है। अब ये कंसेप्ट आपका यहां से हुआ। अब देखो आ, हम लोग डिस्कस कर रहे थे आपका eddy current loss को। अब eddy current loss को हम फिर से आपका डिस्कस करेंगे, वही उसी यहीं से आपका, जैसे अभी आपने लिखा है आ, इसी कंसेप्ट को आगे बढ़ाते हैं और eddy current loss को आपका देख लेते हैं कि eddy current loss का फॉर्मूला क्या होता है और किन किन फैक्टर्स के ऊपर आपका ये डिपेंड करता है। तो देखिए यहाँ पे जब आपकी फ्लक्स लाइन सेटअप हो जाएंगी तो यहाँ पे आपका क्या होगा, देखो इसके केस में, इसके केस में हम इसको ऐसे भी समझ सकते हैं कि यहां से आपका क्या होगा भाई, इसके केस में ऐसे, यहां से आपकी मान लीजिए इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी सेटअप हो गई है जब आपकी flux lines linking with this core changes, जब इस कोर के साथ में आपकी फ्लक्स लाइंस क्या हो रही है, चेंज हो रही है, तब यहां पे आपकी क्या आ गई है, कुछ इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी जनरेट हो गई है, ठीक है। अब <clears throat> जो इंड्यूस्ड ईएमएफ आपकी जनरेट हुई है यहां से, ये आपकी क्या होगी, E it is equal to, हम इसको क्या लिखते हैं भाई, N D phi by D T. इसको आप क्या लिखते हैं, N D phi by D T. और अगर आपका मान लीजिए नंबर ऑफ टर्न्स वन है तो यहां से हम इसको लिख सकते हैं E it is equal to D phi by D T, ठीक है। अब phi it is equal to आपका क्या होता है, phi it is equal to B into area, ठीक है, बी इंटू एरिया। एरिया आपका कौन सा होता है, जहां से आपकी फ्लक्स लाइंस ये क्रॉस करते हुए निकल रही है, ठीक है। यानी कि हम बता सकते हैं इसका जो ऊपर वाला जो एरिया है, ये जो एरिया आपको नजर आ रहा है, इसको आपने बोला है यहां से जो आपकी निकल रही है, यानी कि आप इसको ऐसा समझ सकते हैं जैसे मान लीजिए ये है आपका मार्कर और यहां से आपकी फ्लक्स लाइन जो निकल रही है, तो ये जो आपको एरिया सामने से नजर आ रहा है यहां से सीधा, इसको बोलते हैं आपका area into flux lines, into जो मैग्नेटिक फ़ील्ड आपकी यहाँ से निकल रही है उसको बोलते हैं आपका क्या, फ्लक्स, ठीक है। तो phi it is equal to B into क्या हो जाएगा आपका एरिया। अब देखो let B it is equal to, let B it is equal to B M sine omega T, B M sine omega T. तो यहाँ से d phi by D T आपका क्या आ जाएगा, E it is equal to area आपका कांस्टेंट है, एरिया तो आपका यहाँ से कांस्टेंट है, A area into d B by D T, इसको लिख सकते हैं ऐसे। यहाँ से A into B M into omega और साइन का आपका क्या हो जाएगा, कोस ओमेगा टी, ठीक है। इसको हम इस तरीके से आपका लिख सकते हैं ना। What is omega, it is two pi F, two pi F area into B M into आपका क्या रहेगा भाई, यहाँ से कोस ओमेगा टी। तो ये आपकी क्या आ जाएगी, इंड्यूस्ड ईएमएफ आ जाएगी। अब इस इंड्यूस्ड ईएमएफ की वजह से यहाँ पे आपके क्या होंगे, कुछ सर्कुलेटिंग करंट भी आपके आएँगे, जो यहाँ पे आपने इंडिकेट किया हुआ है। सिमिलरली यहाँ पे भी आपके क्या हो जाएँगे, कुछ सर्कुलेटिंग करंट आपके आएँगे। तो circulating current I E it is equal to आपका क्या हो जाएगा, E divided by R E, ठीक है। तो यहाँ से इसको हम क्या लिख सकते हैं, two pi F into area into B M into cos omega T divided by आपका क्या हो जाएगा, आर ई, ठीक है। ये आपका क्या हो जाएगा, this is your eddy current. अब ये तो आपकी है instantaneous value of this eddy current. अब हमें क्या चाहिए, आरएमएस वैल्यू, ठीक है। हमें क्या चाहिए होती है, आरएमएस वैल्यू। तो यहां से इसकी आरएमएस वैल्यू हम क्या लिखेंगे भाई, इसके बाद में यहां पे आपका करते हैं I RMS it is equal to, बस इसके अंडर रूट में टू करना है, तो यहां से आपका आ जाएगा root two pi F, root two pi F into area into B M divided by R of resistance, ठीक है। रेजिस्टेंस आपका किसका, in the path of eddy current. तो ये आपका आ जाएगा आरएमएस वैल्यू। अब यहां से what is P loss, this is equal to I RMS का स्क्वायर, I RMS का स्क्वायर इंटू आर ई। तो यहां से आपका क्या हो जाएगा, I RMS square, इस, इसका मतलब इसका स्क्वायर करेंगे, two pi square F square area का स्क्वायर बी एम का स्क्वायर डिवाइडेड बाई आपका क्या है, रेजिस्टेंस, ठीक है। और रेजिस्टेंस का स्क्वायर आपका हो जाएगा, एक रेजिस्टेंस आपका यहाँ पे है तो नीचे आपका क्या बचेगा, सिर्फ आपका रेजिस्टेंस आपका बच जाएगा आर ई, ठीक है। <clears throat> अब आर ई आपका क्या होता है, R E it is equal to R E it is equal to आपका होता है रो एल बाई ए। तो यहां से इसको हम लिखेंगे क्या, कि यहां से आप इसको आपका आ जाएगा टू पाई का स्क्वायर एफ का स्क्वायर ए का स्क्वायर बी एम का square divided by rho. Rho का मतलब आपका क्या हुआ, आर रजिस्टिविटी इंटू लेंथ, ये आपकी लेंथ है, और इंटू आपका क्या है, एरिया है आपका। अब ये एरिया और ये एरिया, क्या ये दोनों एरिया आपके सेम है? तो उसके लिए आपका देखिए क्या करेंगे, तो देखो जैसे मान लीजिए आपके पास में ये मटेरियल है, आपके पास में एक मटेरियल आपका ऐसे है, और इस मटेरियल के अंदर आपका हर जगह पे क्या है, सर्कुलेटिंग करंट्स हैं आपके, हर जगह पे आपके क्या है, सर्कुलेटिंग करंट है आपके, ठीक है। थोड़ा सा इसको बड़ा करते हैं, ठीक है, थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेते हैं भाई, यहाँ से इसको ऐसे बना लेते हैं मान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से आपके ये भी सर्कुलेटिंग करंट आपके हो गए। सिमिलरली here यहाँ पे भी सर्कुलेटिंग करंट है, यहाँ पे भी आपके क्या है, सर्कुलेटिंग करंट, यानी कि हर जगह आपका क्या है, सर्कुलेटिंग करंट है। और मान लीजिए हर एक के अंदर आपकी डायरेक्शन कैसी है, ऐसे है, ठीक है, सभी की डायरेक्शन आपकी क्या है, सेम है।
ठीक है भाई, ये आपने क्या बताया, ये इस कोर के बारे में बताया। इस कोर को आपने ऐसे बड़ा करके डायग्राम बना लिया है और यह हर जगह पे क्या है, यहाँ पे आपके सर्कुलेटिंग करंट है। तो देखो ये जो सर्कुलेटिंग करंट है, यहाँ पे आपका क्या होगा, यहाँ पे हम इसको ऐसे समझ सकते हैं भाई ये वाला करंट ऊपर की तरफ जा रहा है, ये नीचे की तरफ आ रहा है, यहाँ से ऊपर जा रहा है, ये नीचे आ रहा है। देखो ये ऊपर है, ये नीचे आपका। सिमिलरली ये ऊपर जा रहा है तो ये आपका क्या कहाँ पे आ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, ये आपका यहाँ पे आ रहा है, ये आपका यहाँ पे आ रहा है, ये आपका यहाँ पे आ रहा है। सिमिलरली हर जगह अब आपका क्या है, ऐसे ही है, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये आपका ऐसे नीचे की तरफ डाउनवर्ड डायरेक्शन में। अब अगर हम इसमें ध्यान से देखें तो क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट कर देंगे। ये दोनों एक दूसरे के इफेक्ट को क्या कर देंगे, कैंसिल आउट, क्योंकि एक अपवर्ड है तो दूसरा आपका क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में है। तो यहां से इसका जो नेट आपका निकलेगा ये हम समझ सकते हैं कि भाई देखो <clears throat> अंदर वाले बीच वाले तो सारे एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कैंसिल आउट कर रहे हैं, लेकिन जो बाहर वाला जो करंट है, बाहर वाला जैसे ये वाला करंट आपका हो गया इस डायरेक्शन में है, ये भी इस डायरेक्शन में है, ये भी इस डायरेक्शन में है, सिमिलरली यहाँ पे इस डायरेक्शन में है, ठीक है। तो हम इसको ओवरऑल जो है आपके करंट को, ये तो फिर भी मैंने आपको दूर दूर करके बताया हुआ, ओवरऑल जो आपका करंट आपको नजर आएगा वो कुछ ऐसा समझ सकते हैं कि वो करंट आपका कुछ ऐसा होगा, यहां से ऐसे, ठीक है, यहां से आपका इस तरीके से आपका क्या होगा, करंट आपका फ्लो कर रहा है इसमें, ठीक है। इस पूरे करंट को हम ओवरऑल ऐसे समझ सकते हैं कि ये करंट आपका ऐसे है। अब यहां से आपका देखो तो इसका मतलब जो आपका यहाँ पे रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस वो आपका एरिया कौन सा होगा, जो इसके साथ साथ वाला एरिया है, यानी कि ये जो एरिया है आपका, ये आपका किस पे डिपेंड करता है, इस पे डिपेंड करता है। और लेंथ आपकी क्या हो जाएगी, लेंथ यहां से आपकी हो जाएगी इसका ओवरऑल पैरामीटर, यानी कि मान लीजिए इसकी जो यहां से आपकी है ये एक्स है आपकी, ठीक है, और ये आपकी क्या है, this is Y है आपका। तो यहां से जो पेरीमीटर आपका होगा, पैरामीटर आपका जो होगा, ये मान लीजिए रेक्टेंग, रेक्टेंगल है तो रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर आपका होता है वो two times x plus y होता है, यानी कि x plus y plus x plus y, तो आपका two times x plus y आ जाएगा। और ये जो पेरीमीटर है इसी को आपने क्या बताया यहाँ पे, लेंथ के बारे में बताया कि ये आपकी ओवरऑल क्या होगी, लेंथ होगी। और ये जो एरिया है ये इस पूरे का एरिया है, और ये जो एरिया है ये वो एरिया है जहां से फ्लक्स लाइंस आपकी क्या कर रही हैं, पास आउट कर रही हैं, ठीक है। तो दोनों में आपका डिफरेंस है आपका। अब देखो यहां से, यहां से आपका क्या बचा, इसको हम फिर से आपका सोल्व करेंगे तो P जो लॉस है इसको हम लिखेंगे this is equal to pi square F square B M square, ठीक है, इंटू डिवाइडेड बाई आपका क्या है, यहां से रो इंटू लेंथ है तो रो इंटू बीटा, और साथ में आपका यहां पे होता है टी स्क्वायर। टी को आपका बोलते हैं, ये एरिया का स्क्वायर है तो ये आपका डिपेंड करता है थिकनेस पे, कितनी आपकी मोटी क्या है यहां से है, तो इसको बोलते हैं आपका Eddy current Loss. यहां से ड्राइव होकर निकलेगा ये वाली टर्म्स, और टी आपकी यहां से क्या है, टी is the thickness, और बीटा आपका क्या है, beta is constant, beta is constant, और ये डिपेंड करता है आपका किस पे, it depends on shape and size of material, depends on shape and size of material, किसके ऊपर डिपेंड करता है आपका, शेप और साइज पर डिपेंड करता है, ठीक है। और जो टी है आपकी वो थिकनेस है आपकी, तो इसका मतलब अगर आपको लॉस क्या करने हैं, लॉस अगर आपको क्या करने हैं, कम करने हैं, लॉस आपको क्या करने हैं, कम करने हैं, तो उसके लिए हमें थिकनेस को क्या करना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा। और साथ में अब पाई स्क्वायर भी आपका कांस्टेंट है यहाँ से, तो यहाँ से इस ओवरऑल को हम कांस्टेंट कह सकते हैं। रो का आपका जो डिसाइड करता है वो आपका डिसाइड करेंगे, जैसे आपका सिलिकॉन स्टील आपका होता है, तो जैसे सिलिकॉन की रेजिस्टिविटी आपकी कांस्टेंट होती है, तो इसका मतलब आपका ये सब कुछ आपका किसमें आ जाता है, rho beta pi square T square सब कुछ कांस्टेंट में आ जाता है। और हम कई बार Eddy current Loss को ऐसे भी लिख सकते हैं K E K E into F square into B M square. ठीक है, आपको बहुत सारी बुक्स के अंदर इसका फॉर्मूला ऐसे ही लिखा हुआ मिलेगा। और यहां से जो मैंने आपको बताया था कि आपके जो लॉस होते हैं, iron loss, iron loss this is equal to iron loss आपके क्या हो जाएंगे, P I it is equal to that is P H hysteresis loss plus eddy current loss. ठीक है, hysteresis loss plus eddy current loss this is equal to K H B M की power x into F plus यहां से के ई बी एम का स्क्वायर इंटू एफ स्क्वायर। ठीक है, ये आपको फॉर्मूला कई बार लिखा हुआ मिलता है, या फिर एक्स की जगह आपको वैल्यू लिखी हुई मिलेगी, this is equal to 1.6। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपका, यहां से आपका क्वेश्चन कई बार आता है। ठीक है, कि क्या आपके आयरन लॉस आपके क्या होते हैं, Eddy current loss, hysteresis loss या फिर कॉपर लॉस के बारे में दे देता है, या फिर हो सकता है कोई और लॉस दे दे। तो आपको याद रखना है कि आयरन लॉस के अंदर हिस्टेरिसिस लॉस प्लस आपके Eddy current Loss होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि देखो जो पहले वाला जो लॉस हुआ था, यानी कि हिस्टेरिसिस लॉस जो आपका हुआ था, वो भी आपका कोर की वजह से था। वो किसकी वजह से था? आपका कोर की वजह से। और यहां पे भी जो आपके Eddy current Loss आपके आ रहे हैं, ये भी आपका किसकी वजह से आ रहे हैं? ये भी आपका कोर की वजह से आ रहे हैं। तो इस वजह से दोनों को मिला के आपका क्या कहते हैं, कोर लॉस आपका बोलते हैं, क्योंकि ये लॉस भी कोर के अंदर हो रहा है और वो जो पहले वाला हिस्टेरिसिस लॉस था जिसके अंदर आपका डोमेन आपका क्या होता है, सर्कुलेट करता है और फ्रिक्शन फोर्सेस की वजह से आपका क्या होते हैं, लॉस होते हैं वहां पे। तो यहाँ पे भी आपका क्या होगा, सॉरी, तो वो भी आपका किसके अंदर होता है, कोर के अंदर, और ये भी आपका किसके अंदर होता है, कोर के अंदर। और इसी वजह से दोनों को मिला के आपका क्या बोलते हैं, आयरन लॉस या फिर आपका बोलेंगे कोर लॉस। ठीक है, तो ये था आपका Eddy current Loss के बारे में। अब हम इसके अंदर एक छोटा सा टॉपिक और देख लेते हैं कि जैसे मैंने आपको बताया भाई एक चीज और है यहाँ पे जो आपने पॉइंट ऊपर लिखा हुआ, if resistivity of material increases, अगर रेजिस्टिविटी आपकी बढ़ा दी जाए तो Eddy current Loss आपके क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। यहां से आप देख भी रहे हो कि अगर आपकी रेजिस्टिविटी बढ़ेगी तो Eddy current Loss आपके क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। ठीक है, तो रेजिस्टिविटी को बढ़ाया कैसे जाता है और क्या यूज किया जाता है वो आ, इसके बाद में देखते हैं। तो अब रेजिस्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम क्या करेंगे, देखो resistivity to increase resistivity to increase to increase resistivity, अगर हमें रेजिस्टिविटी को बढ़ाना है तो हम क्या करेंगे, इसमें हम लोग आयरन के अंदर सिलिकॉन को ऐड कर देंगे। हम लोग क्या करेंगे, आयरन के अंदर सिलिकॉन को ऐड कर देंगे। ठीक है, to increase resistivity silicon, silicon आपका क्या होता है, ये आपका सेमीकंडक्टिंग मटेरियल है, सेमीकंडक्टर मटेरियल है, सेमीकंडक्टर मटेरियल। ठीक है, सेमीकंडक्टर मटेरियल और इसकी जो रेजिस्टिविटी होती है एज कंपेयर टू आयरन वो ऑब्वियसली क्या रहेगी, हाई रहेगी आपकी। तो silicon is added is added into इनटू आयरन, ठीक है, इनटू आयरन। और इसको बोलते हैं आपका आ, silicon sorry silicon iron alloy, silicon iron alloy, या फिर इसी को हम आगे बोलते हैं आपका, या फिर इसी का हम नाम बोल सकते हैं आपका सिलिकॉन स्टील, ठीक है। क्या नाम हो जाता है इसका? Silicon steel. तो ये दोनों आपके हैं, या तो सिलिकॉन स्टील आप इसको बोलिए या फिर आप इसको बोलिए सिलिकॉन आयरन का अलॉय। तो कितना परसेंट आपका ऐड करेंगे वो भी आपका मैटर करता है। तो यहां से सिलिकॉन is added, यहां से आपका लिखेंगे सिलिकॉन जो आपका ऐड किया जाता है is added up to up to four percent, four percent तक हम इसमें क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। जनरली जो हम ऐड करते हैं इसके अंदर, generally it is added, generally it is added, it is added from from two point two percent to three point four percent. Generally आपका इतना ही ऐड किया जाता है, क्योंकि अगर हम इससे ज्यादा ऐड कर देंगे तो आपका क्या हो जाएगा, जो आपका आयरन है उसके अंदर ब्रिटलनेस बढ़ जाएगी। तो यहां से हम इसको लिख देते हैं, चलिए, if if silicon is added, if silicon is added in higher concentration, in higher concentration, ठीक है, यानी कि इस लिमिट से ज्यादा अगर आपने ऐड कर दिया तब आपका silicon is added in higher concentration, if silicon is added in higher concentration तब आपका क्या होगा, तब यहां पे हम इसके अंदर आपका कहेंगे कि it makes, it makes iron, iron brittle in nature. ये आपका आयरन किस नेचर का बना देगा, brittle in nature. Brittle nature आपका कौन सा होता है, जिससे आपका एलिमेंट आसानी से टूट जाए। जैसे अगर मैं इसको ऐसे करके ऐसे करूंगा तो ये आपका आसानी से क्या हो जाएगा, ब्रेक हो जाएगा। और एक आपने देखा होगा कुछ एलिमेंट आपके ऐसे भी होते हैं, जैसे आपका गोल्ड हो गया, जैसे ये गोल्ड है, आप इसको कितना ही ऐसे ऐसे घुमाते रहो ये टूटेगा नहीं, ठीक है। तो उसको बोलते हैं जो आसानी से टूट जाए, दो पार्ट्स के अंदर आपका ब्रेक हो जाए, उसको बोलते हैं ब्रिटल इन नेचर, ठीक है। तो अगर आपने ज्यादा सिलिकॉन ऐड कर दिया तो ये आपका आसानी से क्या हो जाएगा, टूट जाएगा और हमें काम करने में क्या होगी, यहाँ पे परेशानी होगी, ठीक है। तो इसका मतलब आपका सिलिकॉन को सिर्फ फोर परसेंट तक ही हम इसमें ऐड कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां से आपका देखो सिलिकॉन ऐड करने से होगा क्या, सिलिकॉन अगर आपने ऐड किया तो उससे क्या हुआ, एक तो आपकी रजिस्टिविटी जो है वो आपकी बढ़ गई है, रजिस्टिविटी गेट्स इंक्रीजेस, साथ साथ eddy current loss आपके क्या हो गया, eddy current loss आपके क्या हो गया भाई, यहां से eddy current loss भी डिक्रीज हो गए हैं, ठीक है। और आपका क्या हुआ, यहां से रजिस्टिविटी बढ़ी, eddy current loss आपके बढ़े, फिर आपका जो परमेबिलिटी है वो आपकी क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। रिलेटिव परमेबिलिटी आपकी इंक्रीज हो जाएगी और हिस्टेरिसिस लॉस आपके क्या हो जाएंगे, यहां से डिक्रीज हो जाएंगे, ठीक है। तो इसका मतलब हम यहां से आपका कह सकते हैं सिलिकॉन प्लस आयरन, इसका मतलब देखो यहां से जो कंडक्टिविटी आपकी होती है आयरन की, it is greater greater than conductivity of silicon, या फिर हम बोलें resistivity of iron it is less less than resistivity of silicon, ठीक है। जब आपने आयरन प्लस सिलिकॉन आपने यहाँ पे ले लिया तो इसका मतलब आपका क्या हो जाएगा, overall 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 resistivity increases, overall resistivity क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। और यहाँ से जो आपका सर्कुलेटिंग करंट है, यानी कि जो आपका एडी करंट है, उसका जो मैग्नीट्यूड है वो आपका क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा। तो इस वजह से हम क्या यूज करते हैं, आपका सिलिकॉन स्टील यूज करते हैं। और जितने भी पावर ट्रांसफार्मर होते हैं, पावर ट्रांसफॉर्मर्स की जो कोर होती है उसके अंदर आपका क्या यूज किया जाता है, in power transformer core C R G O. C R G O का मैंने आपको पहले बताया था, कहाँ पे बताया था मैंने सी आर जी ओ का, जब मैंने आपको एनाइसोट्रोपिक पढ़ाया था, एनाइसोट्रोपी पढ़ाया था, तब मैंने आपको बताया था कि सी आर जी ओ आपका क्या होता है। तो C R G O silicon steel is used, वहां पे आपका क्या यूज किया जाता है, C R G O silicon steel. C R G O आपका हिस्टेरिसिस लॉस के लिए। और अभी अभी आपने देखा सिलिकॉन स्टील, सिलिकॉन को जब हम आयरन के अंदर ऐड कर देते हैं तो ये आपका क्या कम कर देता है, ये आपका Eddy current Loss को कम कर देता है। तो दोनों का फंक्शन आपको समझना बहुत जरूरी था, सी आर जी ओ किस लिए और सिलिकॉन किस लिए। और ये था आपका किसके अंदर, आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल का पार्ट। और ये जो एडिशनल आपका Eddy current Loss है ये आपका एज it is machine के अंदर आपका बहुत हेल्पफुल रहेगा। अब आपके इसके बाद में दो एलिमेंट और बचे हैं, एक तो आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल, सॉरी, एक तो एंटी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल और एक आपका बचा है फेरीमैग्नेटिक मटेरियल। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम उन दोनों को डिस्कस करेंगे। Thank you, thank you so much.